नमस्कार, राधे राधे। इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं पति और पत्नी के चार विशेष गुण के बारे में। अगर आप एक पुरुष हैं तो आपको अगर इन चार गुणों वाली पत्नी मिलती है तो आपका जीवन एकदम सुखमय, शांतिपूर्ण और बहुत ही बेहतर हो जाएगा। तो वो चार गुण क्या है, आपको वो जानना चाहिए। तो आइए अब हम वीडियो की शुरुआत करते हैं। सबसे पहले वीडियो को लाइक कर देना है, yt Mishra को सब्सक्राइब कर देना है और वीडियो को बड़े ही ध्यान से सुनना है। दोस्तों, अभी जो हम लोग बात करने वाले हैं ये कोई हवा हवाई की बातें नहीं है। आपको पता होगा कि हिंदू धर्मशास्त्र में, हिंदू धर्म में पुराण कुल अट्ठारह होते हैं। उसमें से एक पुराण है जिसका नाम है गरुड़ पुराण, जिसमें हिंदू धर्म के बारे में जीवन और मृत्यु या जीवन के हर एक संबंध के बारे में सारी बातों को बताया गया है, जिसमें से कुछ बातें आपके दाम्पत्य जीवन के लिए भी बहुत ज़्यादा आवश्यक और महत्वपूर्ण है कि पुरुष और महिला को अपने किन कर्तव्यों के बारे में सावधान होना चाहिए और अपने किन कर्तव्यों को उनको सही तरीके से निभाना चाहिए। आपको पता होगा कि हिंदू धर्म में पति और पत्नी का संबंध जो होता है वो बहुत ही पवित्र रिश्ता होता है। इस संबंध में जो दो लोग होते हैं वो एक दूसरे के पूरक होते हैं। हिंदू धर्म में पति और पत्नी के लिए एक अलग अलग शब्द को बनाया गया है। जैसे पत्नी के लिए एक शब्द है अर्धांगिनी। दोस्तों, दाम्पत्य जीवन में पति और पत्नी के गुण और अवगुण, इन दोनों को मिलाकर ही जो संबंध होता है वो आगे बढ़ता है और ये दोनों गुण और अवगुण जो होता है वो संबंध को बहुत प्रभावित करता है। तो आइए शुरुआत करते हैं उस विषय के बारे में। पति पत्नी के गुण और अवगुण को एक श्लोक के द्वारा बताया गया है, तो श्लोक को आपको सुनना चाहिए। वो श्लोक है सा भार्या या गृहे दक्षा, सा भार्या या प्रियंवदा, सा भार्या या प्रतिपाना, सा भार्या या पवित्रता। इस श्लोक के माध्यम से आपके पत्नी के गुण और अवगुण इसके बारे में सारी बातों को जानते हैं। इस श्लोक में एक शब्द है गृहे दक्षा, इसका मतलब क्या होता है वो सुनिएगा। तो पहला पॉइंट है कि पत्नी ऐसी होनी चाहिए, जो औरत होती है वो ऐसी होनी चाहिए जो घर की जिम्मेदारी को एकदम सही तरीके से समझने का प्रयास करे, घर की साफ सफाई करे, घर की सजावट, कपड़े, बर्तन, घर की सफाई, बच्चों की जिम्मेदारी, जो घर पे अतिथि लोग आएँ उनका मान सम्मान। अगर किसी भी कारण से घर में संसाधन की कमी हो तो गृहस्थी को चलाने में उस संसाधन में ही घर को चलाना चाहिए। जो घरेलू कार्य हो उसको निभाना चाहिए और पत्नी को सुशील होना चाहिए।
अगर ऐसा होता है तो उस घर में माँ लक्ष्मी का वास होता है और घर का विकास होता है। ये था पहला गुण। दूसरा गुण है, आपने श्लोक में एक शब्द सुना होगा, प्रियम वदा। उस शब्द का अर्थ क्या होता है? ऐसी पत्नी जो अपने पति के अलावा, जो पति का सम्मान तो करे ही करे, और पति के अलावा घर के जो लोग हों, घर में जो भी लोग हों, उन सभी का सम्मान करे, घर में सभी लोगों से सही तरीके से बात करे, उनके वाणी में मधुरता हो, और जो घर के बड़े हों उनसे संयम के साथ में एकदम सही तरीके से सही लैंग्वेज में बात करना चाहिए। ऐसी पत्नी जो अपने पति को अति प्रिय हो, जिस औरत को समाज सम्मान देता हो, क्योंकि समाज अगर आपको सम्मान देगा तो वो आपके रहन सहन, आपके वाणी, आपके व्यवहार, इन चीज़ों को देखने के बाद ही समाज के जो लोग होते हैं वो आपका सम्मान करते हैं। अगर ये ऊपर के नियम आप पर लागू होते हैं तो आपका दाम्पत्य जीवन अच्छा होगा। ये दूसरा गुण था। अब बात करते हैं तीसरे गुण के बारे में। श्लोक में एक शब्द था पति प्राणा, यानी कि जो पत्नी अपने पति की सारी बातों को सुनती हो, अपने पति के बातों का सम्मान करती हो, उनकी बातों का पालन करती हो। सिर्फ यही नहीं, ऐसी गुण की पत्नी जो अपने पति के मन को कभी चोट ना पहुंचाए, ऐसी स्त्री अगर हो तो पारिवारिक जीवन बहुत अच्छा होता है। ऐसी पत्नी जो अपने पति के लिए कभी भी कुछ भी करने को तैयार हो, ये तीसरा गुण था। अब है चौथा, एक वर्ड है पतिव्रता। इस शब्द का मतलब क्या होता है? ऐसी पत्नी जो अपने पति के लिए सब कुछ हो और पति की आज्ञा का पालन करने वाली हो, क्योंकि शास्त्र में जो स्त्री अपने पति की आज्ञा का पालन करती है पतिव्रता उन्हें ही कहा जाता है। जो स्त्री अपने पति की बातों को काटती है, उनकी बातों को अनसुना करती है, तो शास्त्र भी उस पत्नी का सम्मान बिल्कुल भी नहीं करता है। पत्नी का एक धर्म होता है जो अपने पति को हमेशा सही रास्ता दिखाए। अगर आपके पति रास्ता भटक गए हों, अगर उनका विचार सही रास्ते पर नहीं हो, तो उनके विचार को सही करना, अपने पति को सही रास्ते पर लाना। अगर ये चार गुण आपके पत्नी में है या आपके घर के महिला में है, तो वो महिला एक पतिव्रता महिला बन सकती है। और अगर ऐसा होता है तो गरुड़ पुराण में ऐसी पत्नियों को बहुत भाग्यशाली माना जाता है। मित्रों, जो ये नियम है लगभग वही नियम पति के ऊपर भी लागू होता है। पति को भी अपने पत्नी का सम्मान करना चाहिए और अपनी पत्नी के साथ में अपने वाणी, अपने व्यवहार, इन चीज़ों पर में बहुत ध्यान देना चाहिए। दोस्तों, अगर आपके मन में कोई सवाल हो, कोई प्रश्न हो, तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा, आपकी सहायता अवश्य की जाएगी। वैसे मैं उम्मीद करता हूं अब तक आपने वीडियो को लाइक कर दिया होगा, yt Mishra को आपने सब्सक्राइब कर दिया होगा और वीडियो के नीचे में जय महादेव आप कमेंट कर दें। तो हमारी आपकी मुलाकात एक नए वीडियो में होगी। धन्यवाद।